इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूज में आप सबी काखैरे मकदम हैं अहम खबरों पर एक नजर पहले कोरोना आलमी वबा के बारे में बेलगाम जिला के लिए क्या खबर है दरासर आज के लिए अच्छी खबर है कोई भी नया पॉजिटिव मरीज नहीं पाया गया करनाटक रियासत में मामिले बढ़ते ही नजर आ रहा है आज फिर तकरीबन 120 नए मामिले पॉजिटिव पाये गए करनाटक में पॉजिटिव मरीजों के कुल तायदा 6000 के पार पहुंच चुकिए बेलगाम शहर में एक और इत्मिनान बक्षबात यह रही कि डिस्चार्ज होने वालों की तायदा 38 रही अगर एक हाद कोई पॉजिटिव मामला हासिल होता है तो अच्छी ख़बर यह कह सकते हैं क्योंकि देश बर में हजारों मरीज रोजाना पॉजिटिव पाये जा रहे हैं और हर एक दिन कोरोना मतासरीन की तायदाद बढ़ती ही जा रही है तायदाद को देखकर रियासत ब दिखाए दे रहा है रियासत के वजिर मधूसवामी ने रे और पाबंदी की मांग कि और आगए पाबंदी और बढ़ने को भी बढ़ाने को भी कहा तो स्वामी के बयान के कुछ लम हो में सुरेशकुमार ने कहा के alain classes की महत्राइ कोई सरकारी फैसला नहीं है। स्कूलों को शुरू करने पर भी कोई फैसला भी नहीं लिया गया। साइख को बच्चों के स्पीज की जल्दीर आघे है। इसके को वालिदेन ने फोन के जरीए बता है कि लागडाउन के चलते कारोबार नोकरिया बन थी लिहाजा हमारे पास फी भरने के लिए पैसा नहीं है लेकिन कुस्कूल वालों ने बच्चों की फीज का तकाजा लगाए इस पर भी हुकुमत तवज्जो दे ऐसा इनका मुतालबा ह हमेशा किसी न किसी तरह से शहर के अमन पसंद माहोल को तशद्द्द में बदलने की फिरकापरस्टा हमेशा कोशिश करते रहते हैं लहाज़ा एक बार फिर फिरकापरस्टा कानून को हाथ मे लेकर गुन्डा गर्दी का मजारा करते हैं दिखाई दे रहे हैं और इनकी कानूवर का गोश्ट यमियुकर मर्डी से गोवा बेज आ जाता है पर यह घयर कानूनीette बलकि तबाम कानूनीद अस्तावेजों के साथ दस्तावेजों के साथ गोवा को no a बेजा जाता है जिसे धुए-जाजत भी आसील रह गाड़ी को नजरे आतिश किया गया गाड़ी में तमाम कानूनी दस्तावेस्ते जो जलकर राक हुए वडगाउं पुलिस्थाने में गाड़ी के मालिक समीर बेपाल ने फर्याद दर्ज की जिस पर कारवाई करते हुए दस फिरका परस्त अफरादों पर जुर्माइद किया गया है जिसमें से पांच को गिरफतार किया गया भी पांच को गिरफतार करना है गिरफतार अफरादों के तफसिलात इसतरह और दिगर पांच में भी कम उम्र नौजवान ही है अवाम का मुतलबा है कि इन कम सीन नौजवानों को भड़का कर नफरत की आग लगाने वाले कौन काईद है इन पर सक्त कारवाई करे ताके बेवज़े शाहर को तशद्दूद में बदलने से रोका जा सके बेलगाम में ऐसी कई तंजवे हैं जो नफरत की आग बढ़काने की कोशिश बार बार करती रहती है इन पर जल्द कारवाई है वो इन पर सक्ती से कारवाई क्यों नहीं की जाती क्या इसके पीछे भी सियासी लीडरान का हाथ है ऐसा सवाल भी किया जा रहा है बेलगाम शाहर के शान भारत का सबसे उचा तिरंगा जंडा बड़े धूमदाम से लहराया तो गया परिया जंडा भी सियासत की नजर बन गया क्या ऐसा सवाल आवाम की जानब से किया जा रहा है साभी के मेले जनाब अलहाज फिरोज नूर दिन सेट साहब का देरीना खौब के भारत का सबसे उंचा तिरंगा बेलगाम शहर के किले में लहराने का दोजार आटरा को खौब मकमल हुआ वस वक्त के जिले वजीर रमेजर के उली के हाथों इसे लहराए गया था बारिश के दौरान पर्चम का वजन और भी बढ़ जाता है लहाजा तेज हवाओं की वज़े से भी पर्चम फटनिला तकरीबन सौ करोड की लागत से बना तिरंगा पर्चम की मरमत देखबाल की जिम्धारी बजाज इलेक्रिकल्स कंपनी पर थी पर हुकूमत बदलने के बाद भी सिर्फ 15 अगश 26 जनवरी को ही लहरानी की कोशिश की गई पर किसी न किसी वज़े से यह पर्चम एखाद दिन लहराता नजराता पर पिछले 26 जनवरी को मरमत की वज़े से नहीं चड़ाएगा लेकिन अब इसकी मरमत के लिए हैदराबाद से मरमती वप्त की आमद हुई है पिर तेजवाओं के चलते काम को रोका गया पर जुमिरात को इसे और जारी रखा गया ही सबते मरमत मुकमल हो जाएगे और आने वाले यहों में आजादी के दिन भारत का सबसे उंचा तिरंगा बिलगाम शेहर के असमान पर एक बार फिर लहराता देखा जा सकी यह भी इत इसकी रिपेरी क्यों नहीं की गई जब इसके मरमत की जिमेदारी बजाज अलेक्टरिकल्स को पहले ही दी गई थी तो काम वक्त से पहले क्यों नहीं हुआ खैर देराए दुरस्ता है एक बार फिर सबसे उंचा तिरंगा बिलगाम शेहर के आसमान पर लहराता हुआ जरूर अलेक्त